हेलो डियर ओडियंस वेलकम तू आवर चैनल इकनोमिक्स स्टेड़ी पॉइंट भाई इस वीडियो में डिसकस करूंगा कंपरेटिव थियोरी आप इंटरनेशनल ट्रेड जो पेपर के लिए जिसको हिंदी में कर सकते हैं अंतरास्तिय बाइपार का तुलनात्मत लागत का सिद्धान सब्सक्राइब को डैबलब किया गया है डैडिड रिकाड़ो ने अपनी बुक प्रिंसिपल और पॉलिटिकल एकोनोमिक्स एंड टैक्सेशन में 1870 में इसको फर्दर रिफा परदारिक पहला लेवर वनली अलिमेंट आप कोस्ट आप प्रॉडक्शन का क्याकुलेशन अन डा बेसिश ओफ लेवर क्याधार पर होगा इतना घंटा हो का किसी वस्तु के प्रोड़क्शन में देता है गोड़ सॉर अचेंग अदर उन एन अधर बैसिश ओफ रेलेक्ट लेवर मोबाईल है लेवर और देश के बाहर मनें एक देश के दूसरे देश में नहीं जा सकता है लेवर होमेजीनियस है मतलब एक शमान क्वालेटी सारा लेवर है ठीक है प्रोडाक्शन में कौन सा रिटर्न अप्लीकेबल है इसमें कोई ट्रांस्पोर्ट कोस्ट नहीं इंवल्ब होता है यह मानियता है कि नो ट्रांस्पोर्ट कॉस्ट यह फूल इंप्लाइनेट की मानियता परदारित है सभी जो फेक्टर प्रॉड कॉडूर्ट इंवल्ब करता है इस धांक है जो इसका बेसिक यह है कि प्रतेग देश को उस कंट उस कोमेडिकी का प्रोडक्शन करना चाहिए जि उस्ट्रे वस्तू का प्रोडक्शन ना करके एक्सपोर्ट कर लेना चाहिए अधर कंट्री जिसमें वो इफिसेंट नहीं है उन्होंने एक हैपोथर्टिकल एक्जाम्पल लिया है रिकाडो ने दो कंट्री इंगलाइंड एंड पॉर्शोगल है जो इंगलाइंड नष्ट्रेंगा चलता है कि जो पॉर्शोगल का कम्परिटिव एडवांटेज distinction ये प्रोडक्शन और दोभ स्व ऑस्वों के प्रोडक्शन में उसको पॉर्शोगल को इंगलान की कुल्हां में आप देखोंगे कि दोनों वस्तून को कम लेवर आवर में प्रोडक्शन करनी लेता है ठीक है तो इस अनुसार तो पॉर्शोगल को दोनों वस्तूं का प्रोडक्शन करना चाहिए तो यहां इंटरनेशनल प्रेड फैल हो जाएगा है लेकिं आप इसको ऑपर्चुनिटी कॉस्ट के रूप में देखेंगे तो सबसे पहले ऑ अवसरवादी लागत क्या है तो अपर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब यह होता है कि अपर्चुनिटी कॉस्ट ऑप कॉमेडिटी एक्स is the amount of another कॉमेडिटी वाई which is given up for sake of production of additional unit of कॉमेडिटी एक्स मतलब कॉमेडिटी एक्स का जो अवसरवादी यह अपर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब कॉमेडिटी वाई के उस मात्रा को त्याग दिया जाता है जो एक्स के additional unit को production के लिए लगा जाता है तो आप बेर सकते हैं अगर opportunity cost आप देखोगे दोनों country इंगलाइड और पर्चुनिटी कॉस्ट को कैसे calculate किया गया relative मतलब divide कर दिया one unit of cloth by one unit of wine ठीक है और इस सिम्दरभी उसी तरह का यहाँ भी division कर देना one unit of wine by one unit of cloth अब यहां देखोगे इंगलाइड में जो opportunity cost जो one unit of cloth मतलब एक unit of cloth का 0.83 है और wine का है 1.2 तो अभी असली यह cost दिखा रहा है इंगलाइड को किस वस्तों करना चाहिए क्लाइड का करना चाहिए ठीक है और पर्सोगल का जो opportunity cost क्लाइड का 1.12 है और wine का 0.89 तो opportunity cost किसके production में पर्सोगल को कम है wine का production तो पर्सोगल को wine का production करना चाहिए और Märit. साथ मंगा लेना चाहिए export कर लेना चाहिए इंपोर्ट कर लेना चाहिए कहां सेvert clan और इंग्लाइड को अपने resources को जो protective resources को किसके production में लगाना चाहिए Alan के production में और इंपोर्ट कर लेना चाहिए वाइन फॉम पॉर्शोगल ऐसा करने पर दोनों कंडरी को लाध होगा, ठीक हैं? यही स्रिद्धान का बेसिक थीम है, I hope everybody got the thing I discussed under this video, thanks for watching my video, till in, जय हैं!